जुर्देश के लिए हमेशा साथ में लड़े आज दुश्मन बन क्यों आमने समने खड़े रुक्जाँ जलार बोली अभी जी तयाँ उनकी कहानी अभी बाकी है। जिनका बस नाम ही काफी है। C.I.D. फॉबसार हाए। Sony Entertainment Television Bar वाओ। SEC. whimißtew Kitchen多? मैं आपटो ग्रेट मैं हमारी अप तक्सम्साइगी लिए मेरी तो सारे लिए लिए होती है कजया है नällen, तुम्हारे साथ,HOए मैं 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 उतक्कर कंग्रेचु नहीं कंग्रेचु अच्छा, निस्जिन, डून्ट्यू थेंग, अवामें सीरिसली सोचना चाहिए, लाइक, अवावट एज़ए. I mean, एटिंग-एटिंग थीक है. But what next? Okay, I know you have a killer smile. But abhi, I'm serious. Okay, listen. Okay, listen. Next week, my parents are here. And I want to meet you. So, will you? Sure. Seriously, you meet me? What's the problem? What's the big deal in that? Oh my God! You're a cutie boy. Sweet or you are. Okay. Come, I'll show you my house. Yeah. Oh my God! Wow! Superb house! You are such a beautiful house. I must say. Like it? I loved it. You are such a beautiful house. Is it? Yeah. Come. Listen. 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 I'm going to get to the house. I'm going to get to the house. How are you? I'm going to get to the house. Okay. But I'll get to the house soon. Okay. Come on. Come on. Yeah. Um... Light. Um... Wow! Gaming room! Uh... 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 रोहेत, चलो ना मल्टिप्लेए खेलते हैं, रोहेत, जल्दी आओ. रोहेत, बेवी, रोहेत, रोहेत, बेवी, रोहेत, बेवी, यहेत, रोहेत, बेगानने में, तुम्हेत कहले, पर कौन सा गेम? ऌके, बेवी, बहुत एक्सरी, बहुत एक्साइटिंग गेम हैं, इस AIDS हैं⁠ okay are you ready mm-hmm okay let's start so this is your first guess um come on Rohit this is a glass it's not simple game now it's simple but it will be difficult let's see your second guess how perfect okay come on Rohit it's an ice impressive right aunts a baby ah oh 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 रफेक, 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 इसनला? यह लाश, गहांसे है? हड़ी, विलिए. बात बेरे में से मारा हैं. चाकू के घाओं लगते हैं. इसकी पूरी तरसे मारा है, सेर. इसकी पूरी बॉड़ी पे यह खून है. और यह आसपास कहीं खून दिखने रहा? हाँ. कहीं और मारा होगा. फिर बॉड़ी यहां लाके चुपा के रख दे. पर इतनी बेरहे में इसे कोई मारता है क्या? लगता है बड़े गुसे में आकर मारा होगा इसे. इसके आखों पर पट्टी किस लिए थी? ताकि ये खोनी का चेहरा ना देख सके. आसपास लोगों से पूछ ताश करते हैं. और फिड़ी बड़े का फोटो कीचो. और आसपास के पुलिस नीचन में जाकर पता लगा. क्या किसी ने मिसिंग परसंस का रिपोर्ट दर्श किया है क्या? सुनो, आप यहां के सुपरवाइजर हो. जी सर. अच्छा, आप लोगों ने इस लड़की को यहां पहले कभी देखा था? नहीं सर. नहीं? अच्छा, कल रात को या पिर आज सुबह, यहां कोई आया था? किसी को देखा था? शायद इस लाश को रखने के लिए यहां पिर और कुछ. कुबह, जो महीं यहां आयता, हम लोग के सिवा कोई नहीं देखा. और सर, कर रात को भी मैं और मोहन यहां से सबसे आखरी में गए थे. तब भी कोई नहीं दिखा था सर. वैसे यह कंस्ट्रक्शन साइट है किसकी? सर वो वरुन सर. वरुन? कोई आप आके लाश रख चला जाता है और किसी को कुछ पता नहीं चलता? सर हो सकता है, वरुन इस लड़की को जानता हूँ. वरना उसे की कंस्ट्रक्शन साइट पे बॉड़ी केसे मिलेगी? वो तो पता लगाए लेंगे. यह वरुन जी का ओफिस का है? मिस्टर काबरा, यह मेरे लिए बहुत स्पेशल प्रोजेक्ट है. राइट इन दे सेंटर अफ दे सिटी. मैं आपको पावर पोइंट दिखाता हूँ. कमिन. बाइट दिस्टर्ब्यू. आपसे मिलने के लिए C.I.D. वाले आया है. C.I.D.? यह. मिस्टर काबरा, अब राइट बेगाए. यह रोट प्रोजे को जानते हैं? यह वरुन? यह आम वरुन. पाफिए वन जो पर को सब्कुन साइट पर हमें इस लडकी के लाश मिली है। इस लडकी को जानते हैं? मैं इस लडकी को नहीं जानता है। इन पैक्ट यह मेरे साइट पर में आएमिन यह सब कैसे हुआ कब हुआ सर? इंवेस्टिकेशन चल रही है, फिलहाल मुझे आपके स्टाफ से बात करें, शायद कोई से जानता हूँ? येस अब कोस, आप जिससे जो सवाल पूछना जाती हैं, पूछ सत्ती हैं, मैं God इसे बड़ी अजीब बात है, कोई अजान लड़की उसकी लाश तुमारे कंस्ट्रुक्शन साइड पे मिलती है, अब ये लाश अपने अब चल कर तो नहीं सकती, क्या कोई डाल कर गया होगा, क्या लगता आपको? सर, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, I have no idea about it, but I'm sure, sir, मेरी company, best three companies में से एक है, हो सकता है, ये मेरे राइवल से प्लान हो, अपने competition को हटाने का, आप तो जानते है कि business में क्या क्या होता है, and this can be one of the reasons, sir, it's really disgusting, sir, sir, मेरी आप लोगों से एक request है, real estate में मेरे company का तो, sir, मेरा business और मेरी family के reputation खराब हो सकती है, sir, sir, आपको मुझे जो help चाहिए, मैं help करने के लिए तयार हूँ, आप लोग मुझे जहां बुलाएंगे मैं आने के लिए तयार हूँ, लेकिन प्लीज, sir, ये बात मेडिया तक नहीं पहुचन जाहिए, it will be a big loss for me, sir, I hope you all understand, sir, Thank you so much, sir, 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 सब से पोच लिया, इस लड़की को कोई नहीं जानता है, Mr. Varun, एक लड़की के लाश आपके construction साइट पे मिलती है, और कोई भी नहीं जानता उसे, साइट पे किसी नहीं पचाना, आपके स्टाफ में से कोई नहीं जानता और आप भी नहीं जानते है, कोई एक बार इस लड़की के बार में पता चल जाएं, sir, तो आगे की कहानी पता चलेगी, फ्रेडी गया, यह इन्फरमिशन लाने के लिए, पता चल जाएगा, अगर दुरुरत पड़े, तुम तुम तुम्हें फिर से आकर मिलेंगे, शूर से, एनीटाइए, सुद्वाए, सर, यूपी की रहने वाली थी, पिछले आठ महीनों से मुंबई में रह रहे थी, पेइंगेस बर के, फैमिली वहीं पे, यूपी में, सर, मेगा के फ्रेड्स से उन्होंने बात करी, तो उन्होंने कहा कि उसकी फैमिली बहुत प्रेशर कर रही थी उसे शादी करने के लिए अच्छा, हाँ सर, और फैमिली से तंग आकर उसने मैत्रिमोनियल साइट पर अपनी प्रोफाइल भी बनाए थी, और कुछ लड़कों से बात भी की थी, तो पिछले दस दिनों में, वो जिन जिन लोगों से मिली, उनकी लिस्ट बनाई है, हाँ सर, हमने मेगा के कॉल और सर, जिन जिन लड़कों से वो मिली थी, उब को आमने बुला है, सर, वो आते ही होंगे यह मेगा है, अब सब लोग इसे जानते हैं, इसे मिले भी हैं, है ना, तो अब एक एक करके बताओ, मेगा से कब मिले थे, और के से मिले थे, सर, मैं मेगा से पिछले हटे एक कॉफी शॉप में मिला था, मुझे तो बहुत अच्छी लड़के लगी और हम दोनों किनेक्ट भी हो गए थे, मुझे तो लगा कि अब दुबारे जल्दी मिलेंगी पर उसे पताने क्या हो गया, मैंने काएंबरे से फोन मैंने सोचा था सा कि मैं उसे बाद में भी मेलूँगा बर मेगा ने मुझे समझाया है कि हमारे पीछे कुछ भी कॉमन नहीं, मिलने को पॉइंट इडी बनता हूँ मेगा को पहली बार में एक एक मिनिट एक मिनिट तुम रोहीत हो ना? रोहीत, मेगा की रीसेन्ट कॉल इस्ट्री में सबसे जादा तुमारे फोन नंबर है लगता है तुम दोनों की अच्छी दोस्ती हो गए थी जी मेगा और मैं पाली बार एक पाटी में मिले थे तब से मच्छे दोस्त बन गए थे हम लोग काफी बार बाहर मिले फ़र फिल्म्स, कोफी, एक्सेट्रा तुम दोस्ती है तुम दोस्ती है तुम आप दोनों देट करहे थे हैं जी पर कुछी दिनों के लिए लेकिन लेकिन मेगा शादी करना चाहती थी और मैं उसे मना कर दिया क्योंकि मैं मैं अभी शादी के लिए रेडी नहीं हूँ तुम पास करना चाहते थे हम तेर क्या हुआ फिर भी हम लोग दोस्त है काफी अच्छे दोस्त है वैसे है कल रात क्या हुआ जब तुम दोस्त मिले वेकर रही है मेगा की कॉल इस्ट्री में साफ साफ लिकरण कि कल रात चार बार तम लोह के बीच बात वी इसलिए छूट बोले के सोचना विमार्ग अ कल रात मैं और मेंका हम लोग बस दिनर के लिए का थे और दिनर के बात मैं मेगा को इसके घर छोड़ा उसके बाद क्या हुआ मजी कुछ नहीं पता इंफर्ट मैं तो खुछ शौक दूँ है रहानू मैं की अभी कली तो मेरे साथ थी हो and today she's dead she's no more how is that possible हाँ हाँ इस तो हम पता लगा लेंगे हम पता लगा लेंगे जा सकते हो तुम लेकिन एक बात अच्छी तरस से याद रखना अगर जरूरत पड़े तो हम तुम्हें फिर से बुला लेंगे सब लुग जा सकते हो यह कुछ ठीक नहीं लग रहा है आँ फ्रेडी पंकाच इस व्रोहित पर कड़ी नदर रखो और इसकी पूरी कुंडरी निखालो लैस्कुजमी यह सर सी आडी है आप जानते हो इसे यह तो रोहे थे अपने घर से ज्यादा समय इसका तो उतला जड़ित दॉट प्रेंट्स के साथ इस क्लॉब के लिए नदर में झालडी छेड़ सारे फ्रेंट्स है अच्छा, इस वर उसके कोई फ्रेंज है याप है? वो रोहित के वारे में कोई बात करनी थी क्या हो है सर? एवरिधिंग ओके? आप सिर्फ इतना पता ही है कि ये रोहित के दोस्त कहां मिलेंगे सर वो रहत करन और अकारश ये दूनों रोहित के अच्छे फ्रेंज से मालूम था मुझे, क्या मालूम था? यही की रोहित जरूर कुछ ना कुछ एक दिन गड़बड करेंगा वो है ही ऐसा है एक बड़ड़ एसा ही हो मतलब? मतलब रोहित बहुत अच्छा लड़का है और बहुत अच्छा फ्रेंड भी है लेकिन उसका एक ही प्रॉब्लम में उसे बहुत दुस्सा आता है सिर्फ बहुत शॉर्ट टेमपरड हो और जब उसे दुस्सा आता है तो वो कुछ समस्ता ही नहीं वो कहीं भी किसी से भी लड़ाई जगडा स्राट कर देता है अ.. तुम लोगों के साथ उसने कबही किया एसा hyvä, मैरे साथ तो नहीं लेकिन हमारे एक और दोस्त आर्यान उसके साथ उसका सीन हो गयाा रोहित चल! रोहित चल! मेरे चिल! अमेहाँ किया ओना मतला हमाता भी pam。 रोहित कया मतला में भी लिए इना सर, रोहित का हमेशा से यही प्रॉब्लम है से, वो तो उस दिन भी वरून बीच में आ गया था नहीं, तो रोहित ने तो आरहन को अब ये वरून को ने? सर, सर, रोहित वरून का बेस्ट फ्रेंड है से, जब भी रोहित का फ्यूज उड़ता है नहीं, सर, तो सिर्फ वरून ही एजोसे समाल सकते हैं यह वरून वही है ना, जिसका रियल एस्टेट का बसी से? हाँ, सर, वही वरून, आप लोग जानते हैं से? क्यी है. इसका, क्यांक्या. क्यांक्या. प्रिणे, नहीं घ Hosp्राइबताए. लोगडन, ओम आणक्या, और पुस्यादू? वेल्म, वेल्म, बेसा आना हुआ? हमेले भी ने पर तुम्हें नहीं किया, नहीं? यह सर, आप लोगों ने मुझे बिल्कुल भी डिस्टब नहीं किया, वैसे इस लड़की का क्या हुआ, कौन थी वो, कुछ पता चला हुआ नहीं ना, तभी तो सोचा तुम्हें आकर मिलने, शायद तुम हमारी मदद कर सो, मेरे पास है, सर मुझे तो… कुछ नहीं बता, ना, फिर तो हम यह आकर बेकार में तुम्हेरा टाइम बेस कर रहा है, वो लड़की मेगा, उसके बारे में तो कुछ बता नहीं चला, लेकिन हाँ, तुम्हारे बारे में कुछ मालूम पड़ा है अरे तुमने प्रोस्ट वालों से जूट बोला। सर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप लोग क्या कहाना चाहते हैं। सर मैं उस लड़की को नहीं जानता हूँ, ट्रस्ट में ही, मुझे कुछ नहीं पता उसके बारे में। क्या हुआ वरुन? डर लगने लगा? किसी अपने से बात करना चाहते हैं? किसी फैमिली मेंबर से या फिर दोस्ट से? किसी खास दोस्ट से? जेसी के रोइट? रोइट? तुम्हारा सबसे खास दोस्ट? मेगा का बॉइफरेंड था वो? यादा है? हमें तो ये भी मालूम है कि रोइट को गुस्सा बहुत आता था और उस वक्त उससे सिर्फ तुम हैंडल कर सकते थे और हां इनको जब गुस्सा आता है तो फिर इने कोई हैंडल नहीं कर सकता इसलिए तुमारे लिए अच्छा होगा कि जो छुपा रहे और चुपचा बता दे पर गया तब रोइट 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 गॉट यह क्या किया है तुने इसे मुझे बचा दिया रोइट पुट्टानी, कैसे हो गया मुझे यार? वरू, मेरे भाई, प्लीज मुझे बचा ले, यार यह कैसे हुआ यह सब? हाँ, च्या किया तुने? मुझे लगता है, मैंने मेगा को भारतीया, यार मुझे पिकी एलपटी है, यार मुझे बचा ले, यार मैं, मैं तेरी कोई मदद में कर पाँगा यार, यार, तु तु एसा मौँ रहा है मैं हमेशा तुछ पर ही तो काउन करता हूँ जितनी बाद में प्रॉब्लम से फसा हो, तूरे मुझे बहार निकाला है यार, मैंने जितनी बाद भी फाइट जोगगा मैं प्रॉब्लम से फाइट यार, अलग होती है भी इस आखिए अलग होती है तु ने खुण किया है में अगा पागल होगे तिरा दुमा कराब होगया मैं यार, प्लीज पीज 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 आखिँ उसे जब भीग पंग रहा याद, प्लीज हेल्प मियाद, प्लीज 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 शान्थ हो जा रोल कर इसे तुसी वाद तुमने मेगा की लाश को अपने कंस्ट्रक्शन साइट पर ले जाकर चुपा दिया वो इस मार्डर वेपन का क्या किया? वो पवई के पास एक नदी है, रहना वहाँ फेक दिया कर स्टिटी मिलो इनको सर्थ मिलो, मैंने मेगा को नहीं मारा है, मेरे पात कोई आप्शन नहीं था, वो रोहित मुझे फोर्स कर रहता है वो भी एक क्राइम होता है डिरेक्टल या इंडिरेक्टल या इंडिरेक्टल, क्रिमिनल तो क्रिमिनल होते है और इसके लिए तो मैं कम से कम दो साल की सासा जरूर है दो साल? सर प्लीज प्लीज आप लग मुझे है रेस्मात कीजिए सर प्लीज ले चलो इसे सर प्लीज वरुन ने तो बताया के रोहित ने खून किया है चलो देखते है इस रोहित के घर में कोई सबूत मिलता है क्या सर, रोहित ने मेका को यहीं पर मा रहा है पहले मारा और फिर सबूत बढ़ाने के लिए खून साफ कर दिया देखते हैं कुछ और मिलता है कहीं आप है सर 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 यह गड़ी लिए जेंट स्वाट्स है, शाय द्रोहित की होगी तरकलो इसको, एविटेंस के तौर पे काम आएगी और वो मुड़र वेपन, वो चाकू, वो तवर उने फेक दिया फिड़ी तो पवय लेक के आसपास के एरिये को च्छान मारो किसी भीहाद में शाकू को ढूड़ना ही होगा और अब इस रोहित को भी उसका ठिकाने पंचा देते हैं जेल यही वो बगला है जहाँ उस लड़की का खून हुआ और जैसा कि अब देख सकते हैं पुली सद्मी हुत्री बिल्डर्स के बेटे रोहित को आरेस करें रेडियोर पंकच कहा लिए सर पवय गय है जिस हत्यार से मेगा का खून हुआ था वरुन ने वहां के नदी में फेख दिया था वही डून लेगा हत्यार मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा फिर भीज कुछ होगा नहीं तुम लोगा से सारमके साब अभीजी जब भी सारुन के साथ बीन बुला है महमान के तरह आता है बुरी कपर लेकर आता है बता क्या वा सारमके साब आज गल्ती से आगए यहां पे गल्ती मुझसे नहीं हुए गल्ती इनसे हुए है केसीपी साब से अभी तु डॉक्टर है यह जिलेभी वाला है जब देखो हर बात को जिलेभी की तरह गोल-गोल तरह के बता देता है सिधे-सिधे बताना सीधी बात है बॉस के तुमसे गल्ती हो गए तुमने एक गलत आप्मी को औरेस्स करने क्या? तब यह कह रहे है के यह रोहित बेकसूर है अंडर परसेंट रोहित बेकसूर है देखो यह लड़का खुनी हो यह नहीं सकता एक बार तुने देख लिया पता चल गया क्यों बेकसूर है तुम यह पता लगे ना लगे मुझे पता चल जाता देखो ना जाना सरह हॉंसे बेखो कितना डरा हुआ है बिचाना पर सारूंके कोई भी मुझरिब पक्रा जाए तो ऐसी खड़ा रहेगा ना डर के बारे तुम से बहुत करना बेका तुम्हें काम करो उसे बुला लो पता लागा लेते हैं देख सारूंखी फॉर यो काइंड इंफरमेशन इस लोहित ने अपना गुना कबूल किया देख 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 करेंगे एक साथ सर प्लीजी से यहां से लेकर जाएए सर और किसी दूसरे लोकाप में डाल दीजी परना मैं पागल हो जाओंगा अ क्या होगा? शर रात बर परिशान कर रखा या इसने विरबoquै फटवड कर भढ़ की इसने इसने निले में और रात बर अपने बदल को नोच रहा था सर और सर जोरदो से चीक रहा था चीक रहा है थे, क्या? बोरा था मुझे यहां से निकालो, यहां मच्छर है, यहां कॉक्रोच है, और जाने क्या क्या सर् सर्, मुझे इन कीरों से बचाओ सथ, सथ परिशान कर दिया सर इसने रात पर अच्छा, रोइट, तुम्हें यहां पॉर तगली पो रही है ना? चलो, मैं तुम्हें के यह और लेकर चलता हूँ, बाहर निकालो, यहां. ने वरुण ने, तुम्हें नहीं जाओगे, तुम्हें यहीं पर रुखोगे. हर जगे, हर स्मय, दोस्ती निवाने की कोई ज़रुवरत नहीं है. चुलाओ. मिस्टर रोहेत, यह चाग को पकड़ो, और जरा इस दमी पर दूर-चार वार जोर से कड़ा. पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो. बारो. पक्रवो. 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 तरिका, बेगा की डेट्ट बॉड़ींके फोडोस्याब्स प्लाँ? यह देखो बास, यह नेगा की डेट बॉड़ी पर यह जो घाव है जरा गवास से बेखो. यह घाव एक्दम सीधे, सीधे. जैसे किसी ने बहुत तेजी से सीधे वार किया और चाकु बाहर निकाल. और यहां देखो, रोहित ने जो चाकु से वार किये इस दमी परो देखो, एकदम टेड़े में. अलिकें, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है कि यह देखो, यह रोहित के यह हाथ. यह कापते हैं, यह स्टड़ी नहीं है, ऐसे हिलते हैं. मैं तो यूज देखकर कही समझ गया था. और सकर रोहित ने चाकु से बाहर किया होता, तो उसके चाकु के बाहर ऐसे होते हैं, टेड़े मीड़े, ना कि ऐसे. विसे, जेन में तो मैंने देखा था कि रोहित के हाथ ऐसे कापते थे. लेकिन सेर, रोहित हो खुद कह रहा है कि उसने मेगा कमा रहा है? हाँ, यह बात तो है दया, पर रोहित, ज़रा फिर से अच्छी तरह से याद कर और बता, क्या हुआ था उस वक्त? सर, उस रात मैं और मेगा रेस्टरेंट में डिनर करके घर पाचे. जब मेरी आखोरी तो... मेगा? मेगा मर चुकी थी. शाय... शायद वरा जगड़ा हुआ होगा और रहने होसे मार्दी होगा. शायद जगड़ा हुआ होगा मतलब? तुम्हें पता नहीं क्या होगा था? अचा, तुम दोनों क्या लाभा कोई और था आपर? नहीं सर. और कोई नहीं था आपर. पर सर, प्लीज, मैं आपस आपस रिक्वेस्ट करता हूँ. आप मुझे उस लॉकप में वापस मत भीजीगा. वहां बहुत मच्छर है, सर. बहुत मच्छर काटते है, सर. प्लीज, सर. एक में प्रोहित, एक बात बता. यह जो तुम्हारे हाथ कापते हैं, क्या तुम 2400 गंडे नशे भी रहना चाहते हूँ? इसलिए इसे हाथ कापते हैं. मेडिकल टर्म में से, DT, देलेरियम टैमन्स कहते हैं, शराभियों में यह अक्सर होता है, क्योंकि जब तक इन्हें कोई नशा, कोई इंटॉक्सिकेशन नहीं मिले, इनका दिमाग काम करना बंद कर देता है. इन्हें एक किस्म का हैलूसिनेशन होने लगता है, जो है वो नहीं दिखाई देता है, जो नहीं है वो दिखाई देने लगता है, वो ही सोचने लगता है. हाँ, सब कुछ इनके दिमाग में होता है. परवेत, जर एक बात बताओ, जब तुमने मेगा की लाश देखी, तब तुमने क्या किया? मैं बहुत डर गया था, और इसलिए मैंने तुमने बेस्ट फ्रेंड वरुन को कॉल किया. वरुन, वरुन, प्लीज आफ तु घर पर जल्ली आजा, यार, उसे बहुत बड़ी गर्ती होगे, यार. बहुत बड़ी प्लम्लम होगे, यार. प्लीज, तुम, कैसे भी करके जल्दी पहुश? यार, मैं मैं कुछ नहीं जानता तु, बस मेरे गर पर जल्दी पहुश, अब यह क्या भी है? मेगा की डेड़ बड़ी कोच ने अपने कंस्ट्रक्शन साइट पंचा के चिपा दिया, और नाइफ को पवई लेक में फेक दिया, सर. क्या वरून मेगा को जानता था? बहुत अच्छे से जानता था, सर. पहली बार मेगा को वरून के थ्रूई तो मिला था, वही तो मेगा को पार्टी में लेकर आया था. वाट? सर, एक मिलिटी आएंगे, ब्लीज. सिर, देखिए, इस चाकू पर ऐसे पिंगर प्रिंस के निशान है, इसका मतलब बात साफ है, मुर्डरर ने इस चाकू को काफी कस के पकड़के रखा होगा, इसकी ग्रिप बहुत मजबूत होगी. अचे, फिंगर प्रिंट्स इसे से मैच होते हैं? हाँ, वरुन से. वरुन से? सर, ये भी तो हो सकता है, कि जब वरुन नदी में ये चाकू फेकने के लिए गया था, तब उस वक्त उसके उंगलियों के निशाने चाकू पे आगे होगी. वो सकता है? ये वरुन के एक भी फिंगर प्रिंट्स नहीं है, इसमें. मिले है एकाद दोख एक ब्लेड पे और एकाद हैंडल पे, लेकिन वो काफी लाइथ है. इसका तो एक ही मतलब है, हमारे पास वरुन के खिलाव कोई सॉलिड एविडेन्स नहीं है. वैसे, रोहित, हम चाहते कि तुम्हें इस अच्छे हो जाओ, फिरसे. रेविलिटेशन सेंटर जाओगे, हम तुम्हें बेजेंगे. क्यों? प्रड़ी, पंकच्च, लेजाए उसे. यहलो, तुम्हारी घड़ी, तुम्हारे घर पे मिल्ली थी. यह, यह मेरी वॉच नहीं है, सर्. क्या? यह तो वरुन की वॉच्च. वरुन की घड़ी? बास, इसीली में क्या रहता, यहोई, फुनी नहीं हो सकता. सर्, वरुन को उसकी घड़ी लोटाने जाए? हाँ, चलो. जाकर पता भी दीते उसे, कि उसका बुला वक्त शुरू हो रहा है. थैंकियो, ओफिसर. यह विन वेल्फुल. ठीक है. थैंकियो सो मच. ग्रेट जोब, मिस्टर चड़ा. एक मिनटे शेटा साफ. इतनी जल्दी क्या इसे यहांचे ले जाने की? क्या वरुन, तो मैं भी केड़े में कोड़े काट रहे हैं, क्या यहां? इस फ्रीमान साफ. केड़े उसके बिल ओडर्स. नहीं शेटा साफ. वरुन कही नहीं जाएगा. खूनी को कभी बेल नहीं मिलती. वरुन खूनी है. क्या बगपास करें आपका? आपके पास क्या सबूत है? तिफ एक सबूत नहीं. तीन-तीन सबूत है. तीन सबूत. नबर एक. वात्यार, वो चाकू. जिससे इसने मेगा का खून किया. नमबर दो. उस चाकू के उपर मिले हमें वरुन के फिंगरप्रिंट है. और नमबर तीन ये घड़ी. क्ये वरुन? तुमारी घड़ी है नहीं? चट्डा साब ये वरुन की घड़ी खास के सब की घड़ी है. आप से उताने के 15 मिनिट बाद ये घड़ी बंद हो जाती है. जब हमें ये घड़ी मिली तब उसमें बजे थे दो बज़कर 20 मिनिट. मेगा का खूनवा दो बज़े. दो बज़े के आसपास अब खून करते वक्त ये घड़ी वरुन के हाथ से वाग गिर गई. 15 मिनिट के बाद में बंद पड़ गई, बज़े थे दो बज़कर 20 मिनिट. तुम्हें क्या लगा थे? चाकु पानी में फेक दोगे तो फिंगर पिंट्स मिट जाएंगे? चाकु पे हमें तुमारे और रोईद दोनों के फिंगर पिंट्स मिले हैं. मैं वैसे भी तुम्हें खुद हमें बताया था के तुमने अमेला ड्को कहान पर चुपा करा? कि ये सोच कर इसे क्किज nine वाले हुआ आप ऐग्तादू, में वहां पी चुपा कर रखी它, कोई शक नहीं करेगा, यहनदा. लेकिन दो गलतियां कर दी, एक चाको पर अपने फिंगरपिंट छोड़ दिये, दूसरी ये घड़ी रोहित के घर पर छोड़ दी. बताओ, क्यों माला तुमने मेगा को? मैं और मेगा बहुत अच्छे दोस्त है, मुझे मेगा बहुत अच्छी लगती थी, मैं मेगा को पहले सीचाहता, लेकिन मेगा मुझे बहुत इंटरस्ट्ड़ नहीं थी. उस रात जब मुझे पता चला, कि रोहित के घर पर पाटी है, और मैंने मेगा को इन्वायट किया. मेगा तयार होक discussion. मुझे लगा कि मेगा मुझे में इंट्रेस्टेट हुए. और आगे चलके मैं उसे और भी कन्वेंस करूँगा. तेकि नुसराथ, आटी में सब कुछ उल्टा होने लगा साथ. मेगा रोहित के तरफ रत्राक्टेट होने लगी. तोनों एकी रात में बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे. मेगा मुझे में इंट्रेस्टेट नहीं थी, sir. मेगा उस रोहित में इंट्रेस्टेट थी. और तुमसे यह देखा नहीं गया? हाँ. उससे यह सब देखा नहीं गया. मैंने उस्सों रोहित तो कितने माल समझाया कि मिगा से दूर रहे? तेकि नोखा समझने वाला सार, उज्ञें तो समझ भी नहीं आ रहा था कि उससे जो चाहिए, वो उससे मिल जाती. तुन्हों एक दूसरे से फिलर्ट कर रहे थे, मिगा भी खुश्च थी. अब तो रोहित उसे डेट पर ले जाने लगा था. मुझे अच्छी दर सयाथ, रस्ट्रोण में क्या हुआ था? कॉले? मेरा दिमाग कराब हो गया था, मुझसे ये सब बर्दाश्नी हो रहा था, मंद्द कर रहा था कि… उसे मार डालो, और मेगा को तो तुमने मार ही डाला, और फसादिया रोहित को… दुनों के साथ तुमारा ही साथ बराबर हो गया. तुम अच्छी तरीके से जानते थे कि रोहित तो असानी से फज़ जाएगा. एक तो उसकी ड्रिंकिंग की प्रॉब्लम, दूसरा उसका गुस्सा. और वैसे भी वो ड्रिंक करने के बाद काफी कुछ भूल जाता था. और तुमने उसकी उसी कंडिशन का फाइदा उठा है. हाँ. उस रात में गया था उसके घर. एक ज़िए. यह. यह रोएथ का फेवरेट ब्रांड है. रोहेथ, रोहेथ, जल्दी आओ. रोहेथ, जल्दी आओ. वह रहाएथ, बेवी. जुस्ट विरिट्स. Tumai khehlne khaa b Ott chok tha na? So let's play. This is… Your first kiss. Come on, Rohit. This is a glass. Come on, Rohit. It's an ice. A Baik final kiss. I love you, Megha. मैंने जान बूच कर आपकी मदद की मुझे पता था मैं फसूंगा पता था मुझे सजा भी मिलेगी पर मैंने अपने वकील से बात कर ली उसने कहा था कि वो मुझे बचा लेगा है और फिर तुमा से बेफिकर होकर निकल गये तुम्हें मालूम था जैसे ही रोईजा उठेगा और देखेगा मेगा पिलास को तो से लगेगा कि उसने की मेगा को मारा है थे न ॉसके पहला काब को क्या करेगा अपने खास दोस्त को अपने बेस्ट फ्रेंड वरून को को पो और ये बाद तुम्हें एक सब्सक्राइब नहीं जा सकता, सामने आता ही है. सब्सक्राइब नहीं.